आप देखिए तो उनके मन में हम बैठे हुए हैं, उनको मन मन नहीं हुआ काम करने का तो इस्तीफा दिए तो हम बैठे हुए हैं।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सच्चाई है।
शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK pathak को लेकर के चर्चाएं दिन भर चलती रही जी। उन्होंने अपना पद छोड़ दिया, ऐसी चर्चाएं दिन भर जो है वो चलती रही। और साथ ही जब शिक्षा मंत्री से, शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर से पत्रकारों ने जानना चाहा, उनका रिएक्शन जानना चाहा, उन्होंने क्या कुछ कहा, इन तमाम मामले पर हमारे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा जी हैं, उनसे हम जानेंगे। कैसे देखते हैं जब आ, आ, ये चर्चाएं चलना, जो KK pathak ने अपना पद आज अपना पद वो छोड़ दिए हैं और साथ ही जब शिक्षा मंत्री का रिएक्शन आता है, वो जब ये दोनों चीजों को देखते हैं तो कैसे देखते हैं, इनको क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए, इनिशियल स्टेज में आज दोपहर में एक लेटर हमारे पास भी आया, उसमें जो लेटर का जो मजमून लिखा हुआ था वो कंफ्यूज करने वाला था, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्योंकि एक ऊपर में लिखा हुआ था प्रभार और नीचे लिखा हुआ था परित्याग।
हम्म, हम्म। हम्म।
शुरू में हम लोग भी कंफ्यूज हो गए, इसीलिए सबसे पहले हमने जो आ, सरकार सत्ता पक्ष के जो विधान पार्षद है उनके पास मैंने फोन मिलाया और इस खबर की सच्चाई जाननी चाहिए।
हम्म।
उन्होंने अपने स्तर से उनका जो अनुभव है उन्होंने इस खबर की पुष्टि की, लेकिन फिर धीरे धीरे ये खबर चलती रही कि ये भ्रामक खबरें हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो अवकाश पर गए हैं और शायद फॉर्म टू जो होता है जब छुट्टी पर कोई आईएएस जाता है तो ऐसा ही मजमून होता है, उनको पद छोड़ना होता है तब जाकर के कोई दूसरा प्रभार लेता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
अब हम इसको शिक्षा मंत्री ने इस पर क्या कहा वो भी थोड़ा सा समझने की जरूरत है कि इस पर अलग अलग लोगों ने सब तरह से अपने अपने स्तर से रिएक्शन लेना शुरू किया, जिसको मालूम था नहीं मालूम था, बस खबर जैसे आई उस पर अपना रिएक्शन देना शुरू कर दिया लोगों ने।
हम्म।
बेगूसराय में शिक्षा मंत्री जी का कार्यक्रम था, प्रोफेसर चंद्रशेखर जी का, वहां पर भी पत्रकारों ने ऐसी खबरें आई थी कि KK pathak ने शिक्षा विभाग के एसीएस का पद छोड़ा है, यानी परित्याग किया है, तो इसमें क्या सच्चाई है?
जी। हम्म। हम्म। जी।
तब उन्होंने कहा कि सीधे एक लाइन में उन्होंने बोला कि हम उनके मन में थोड़े ही बैठे हुए हैं, काम करने का मन नहीं होगा इसीलिए उन्होंने इस्तीफा दिया है।
जी।
अब इस लाइन से तो यही पता चलता है कि इस्तीफा दे दिया है।
बिल्कुल।
अब इस्तीफा इस्तीफा क्या होता है, परित्याग क्या होता है, त्याग क्या होता है, प्रभार क्या होता है, इसी चीज में उलझी हुई है ये बातें, ये समझ में नहीं आ रहा है कि क्या है।
बिल्कुल।
लेकिन दो चार घंटे के मंथन के बाद, कई लोगों से बातचीत करने के बाद हम जिस नतीजे पे पहुंचे हैं, जो हमारी जानकारी सामने आई है वही हम दर्शकों से साझा कर रहे हैं। देखिए, वो जो लेटर है वो लेटर टू हंड्रेड फीसदी सही लेटर है, वो सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से नौ तारीख को जारी हुआ है, वही सर्कुलेट हो रहा है सोशल मीडिया में जो लेटर चल रहा है, उस लेटर में कहीं कोई ये दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
उस लेटर में जो परित्याग करने की बात सामने आ रही है कि शिक्षा विभाग के एसीएस पद का परित्याग करता हूं, ये भी सही बात है, उन्होंने इस पद का परित्याग भी किया है।
ये भी सही बात है कि आठ तारीख को, यानी नौ तारीख का ये लेटर है, उससे पहले आठ तारीख को जो उन्होंने छुट्टी के लिए आवेदन दिया था उसमें वो लेटर अलग है, उसमें वो छुट्टी के लिए ही उन्होंने आवेदन दिया था।
हम्म।
तब जाकर के जो शिक्षा विभाग के सचिव हैं बैद्यनाथ यादव, उन्हें प्रभार दिया गया था।
बिल्कुल। हम्म।
<coughs> लेकिन एक आर्टिकल हिंदुस्तान में भी छपी हुई है, हिंदुस्तान के डिजिटल प्लेटफॉर्म लाइव हिंदुस्तान में, उसको भी मैं पढ़ रहा था और बाकी लोगों से बात करने के बाद भी उसमें ये लिखा हुआ है, या जो जानकारी सामने आई कि अगर कोई महत्वपूर्ण काम होता है और उस दौरान कोई बड़े बड़े डिसीजन लेने होते हैं, उस दौरान सिर्फ प्रभारी से काम नहीं लिया चल सकता है, उस दौरान आपको ये पद का परित्याग करना पड़ता है, जिस जिस पोस्ट पर है उसका परित्याग करके मतलब फुल Charge देना पड़ता है, तब जाकर के आप उस पद से मतलब मुक्त हो जाते हैं उस दौरान के लिए।
हम्म। जी।
तो ये जो परित्याग पत्र है उसका मतलब आसान भाषा में यही समझे तो वो सिर्फ छुट्टी की अवधि के लिए है, जिस दौरान यानी शायद आठ तारीख से छुट्टी पर गए हैं वो, तो उस तारीख से सोलह तारीख तक जब तक वो नहीं है तब तक उन्होंने इस तब तक वो इस पद पर नहीं है, ये भी सत्य बात है, ठीक है, जो जो, जो जानकारी सामने आ रही है उस दौरान तक वो इस पद पर नहीं है।
हम्म हम्म। जी।
अब सोलह के बाद अभी तक के मुताबिक जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक सोलह के बाद वो प्रभार वापस ले सकते हैं, यानी कि उस पद पर जा सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है, या फिर ये छुट्टी और बढ़ा सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
जैसे कि इनिशियल स्टेज में जानकारी आई कि चौदह तारीख तक वो छुट्टी पर जा रहे हैं, तबीयत खराब होने का हवाला दिया उन्होंने, फिर बाद में जानकारी आई कि वो सोलह तारीख तक गए हैं।
हम्म।
तो इसमें टेक्निकलिटी यह है कि तेरह तारीख को जो गांधी मैदान में मेगा इवेंट है, बड़ा कार्यक्रम है, और उसमें वो एब्सेंट हो रहे थे छुट्टी अवकाश की वजह से, छुट्टी की वजह से, तो उस दौरान बड़े बड़े डिसीजन लेने थे, इसीलिए शायद जो हिंदुस्तान की खबर है उसके मुताबिक हम बता रहे हैं, सामान्य प्रशासन विभाग ने उन्हें बोला कि पुराने लेटर से काम नहीं चलने वाला है, आपको इस टाइप का परित्याग करना पड़ेगा पद से, तब जाकर के वो बड़े बड़े डिसीजन ले सकते हैं।
बिल्कुल।
इसीलिए जो कनेक्ट कर पा रहे हैं हम, इसीलिए वो छुट्टी की अवधि में ही, बीच में ही वो कहा जा रहा है जो काम मतलब लौटे थे और आधे घंटे रुकने के बाद फिर वो ऑफिस से चले गए थे। तो मुझे लगता है उसी दौरान ये लेटर बना है और उसके बाद तब उन्होंने ये लेटर भेजा और वही लेटर सामान्य प्रशासन विभाग के डायरेक्टर की तरफ से, निदेशक की तरफ से सर्कुलेट किया गया है संबंधित लोगों के पास में, और वही लेटर अब जाकर के वायरल हो रहा है।
हम्म।
तो यही जहां तक मेरी समझ है और जहां तक मैंने लोगों से बात की है और जो आर्टिकल है हिंदुस्तान का, हम चाहेंगे कि वो आर्टिकल भी दर्शकों को दिखाया जाए कि उसमें क्या क्या लिखा बातें छपी हुई है, कैसे कैसे उन्होंने भी, हिंदुस्तान ने भी काफी टटोल करके सब लोगों से बात करके, सचिवालय के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उन लोगों से, सारे लोगों से बातचीत करके, कई ऑफिसरों से, तब जाकर के ये लेख छापा है और तब जाकर के क्लियरिटी आई है।
हम्म।
हालांकि शिक्षा मंत्री का जो बयान है उस उसको सुनने के बाद भी यही कहा जा रहा है कि इस्तीफा।
हम्म।
अब देखिए, इस्तीफा परित्याग में भी अंतर समझ लीजिए। कहा जाता है कि अब तक की जो जो लोगों से बात की गई उसके मुताबिक कोई आदमी नौकरी से इस्तीफा दे सकता है और पद का जब होता है छोड़ना हो तो उसका परित्याग करना होता है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर टेक्निकली इस्तीफा और परित्याग में अंतर भी है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये तमाम चीजें हैं जो कि इनिशियल स्टेज में हमने जो चलाया और अब जाकर के जो उसमें क्लियरिटी आ रही है, जो बातें छनकर सामने आ रही है वो भी हमने दर्शकों के सामने में रखा और इस दौरान शिक्षा मंत्री का क्या बयान है वो भी हमने सुनाया। अंशु।
बिल्कुल। तो तमाम जानकारी आपके साथ हम हमारे जितने भी दर्शक हैं उनके साथ साझा कर रहे थे वरिष्ठ सहयोगी हमारे आशुतोष मिश्रा जी। देखिए, दिन भर जो है ये खबर बिल्कुल जो है तैरती रही और क्या कुछ कहा इन्होंने वो भी आपने सुना। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट अपना राय जरूर रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।